मेट्रो स्टेशनों के बाहर अब धूम्रपान करने पर होगा चालान। राष्ट्रीय राजधानी के मेट्रो स्टेशन परिसरों व उसके आसपास धूम्रपान उत्पादों का उपभोग करने पर अब दिल्ली पुलिस सिगरेट एवं अन्य तंबाकू उत्पादनों पर रोक लगाएगी। दिल्ली के सभी मेट्रो स्टेशन परिसर व उसके आसपास बाहरी पार्किंग क्षेत्र पर तंबाकू मुक्त करने के लिए यह कार्यक्रम चलाया जा रहा है। छोटे कारोबारियों को राहत, जीएसटी रजिस्ट्रेशन में राहत, चालीस लाख तक टर्नओवर वाले नहीं होंगे जीएसटी में शामिल। राजधानी दिल्ली में जीएसटी काउंसिल की गुरुवार को हुई बत्तीसवीं बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए, जिसके तहत 40 लाख तक टर्नओवर वाले कारोबारी जीएसटी में शामिल नहीं होंगे। जीएसटी परिषद ने कंपोजिशन योजना का लाभ उठाने के लिए सालाना कारोबार सीमा को एक करोड़ से बढ़कर डेढ़ करोड़ रुपए कर दिया है। यह एक अप्रैल 2019 से प्रभावी होगा। अमर जवान ज्योति से होकर नहीं गुजरेगी गणतंत्र दिवस की परेड। गणतंत्र दिवस के मौके पर राजपथ से निकलने वाली परेड और भव्य झांकियां इस बार इंडिया गेट अमर ज्योति से होते हुए नहीं निकलेंगी। इस बार रूट में थोड़ा सा फेरबदल किया गया है, जिसकी वजह से परेड का रूट पहले से थोड़ा बड़ा भी हो गया है। आठ दिन एक ही जगह बैठकर टैक्सी ड्राइवर ने पकड़े लुटेरे। राजधानी में हर किसी को नहीं मिल पाता उसका लूटा हुआ मोबाइल, लेकिन लकी निकला महिपालपुर का एक टैक्सी ड्राइवर। यह दिलचस्प वारदात वसंत कुंज नॉर्थ इलाके की है। कीर्ति नगर फर्नीचर मार्केट में भीषण आग, लाखों का माल खाक। दिल्ली के कीर्ति नगर के फर्नीचर मार्केट में आग लगने से कारोबारियों को लाखों का नुकसान उठाना पड़ा है। यह आग गुरुवार देर रात लगी, जिस पर सुबह तक काबू पाया गया। दिल्ली के कीर्ति नगर के फर्नीचर मार्केट में गुरुवार देर रात भीषण आग लग गई। इस आग को बुझाने के लिए फायर ब्रिगेड की 10 से अधिक गाड़ियाँ मौके पर पहुँच गई। न्यूज़ एजेंसी एनआई के अनुसार सुबह तक कड़ी मेहनत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। मीडिया रिपोर्ट्स की मानें तो इस आग में लाखों का फर्नीचर जलकर खाक हो गया है। सिर पर पल्लू, हाथ में बच्चा, महिला पॉकेटमार ऐसे चुरा रही है मेट्रो में सामान। मेट्रो में चोरी की वारदातें एक साल में काफी कम हुई हैं। इसे लेकर ताजे आंकड़े सामने आए हैं। हालाँकि एक आंकड़ा ऐसा है जो हैरान करने वाला है। मेट्रो में चोरियाँ रोकने के लिए सीआईएसएफ ने खास मुहिम चलाई है, जिसके बाद 2017 के मुकाबले 2018 में इस तरह की वारदातों में भारी कमी आई है।
2017 में जहाँ एक हज़ार तीन सौ बयानवे चोरी के मामले सामने आए थे, वहीं साल 2018 में मेट्रो में चोरी के चार सौ सत्तानवे मामले दर्ज किए गए। हालाँकि इन आंकड़ों में से एक आंकड़ा चौंकाने वाला है। अधिकारियों ने बताया कि पुरुष चोर अक्सर महिलाओं के कपड़े पहनकर महिला कोच में घुस जाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि पुरुष यात्रियों के मुकाबले महिलाएँ ज्यादा महँगी चीजें अपने साथ ले जाती हैं। चोर सलवार सूट पहनते हैं और सिर को पल्लू से ढक लेते हैं। उनके हाथ में बच्चा रहता है। ऐसे में वह पुरुष है, इसका पता लगाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन होता है। टीम इंडिया के खिलाफ ऑस्ट्रेलिया पहनेगा तैंतीस साल पुरानी जर्सी, जानिए आखिर क्या है पूरा मामला। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच वनडे सीरीज 12 जनवरी से शुरू होगी। वनडे में टीम इंडिया के खिलाफ ऑस्ट्रेलियन टीम तैंतीस साल पुरानी जर्सी पहनकर उतरेगी। वोडाफोन ने पेश किया एक सौ उनसठ रुपये का प्लान, कॉलिंग और डेटा समेत मिलेगी एसएमएस की सुविधा। टेलीकॉम कंपनी वोडाफोन ने एक सौ उनसठ रुपये का एक नया प्लान पेश किया है। यह प्लान ओपन मार्केट में पेश किया गया है। इस प्लान के तहत users unlimited voice calling, data और एसएमएस की सुविधा का लाभ उठा पाएँगे। यह प्लान सभी वोडाफोन यूजर्स के लिए वैध है। वैसे तो कंपनी ने सभी टॉक टाइम रिचार्ज को रिमूव कर दिया है। वैसे तो कंपनी ने सभी टॉक टाइम रिचार्ज को रिमूव कर दिया है। ऐसे में यह प्लान यूजर्स के लिए राहत के तौर पर पेश किया गया है। सोने का भाव तैंतीस हजार रुपये के पार, सराफा में लगातार चौथे दिन भी तेजी। सोने के भाव में लगातार चौथे दिन भी तेजी जारी रही। गुरुवार को सोने का भाव तैंतीस हजार रुपये प्रति दस ग्राम के स्तर पर पार हो गया। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर मार्च आते आते तैयार हो जाएँगे नए लाउंज, मिलेगी एयरपोर्ट वाली सुविधाएँ।